जय मातादी, वेलकम बेक टू सोनी का किचेन नहीं, तो यह मैंने फुल फैट मिल्क लिया है, यह मैंने एक लीटर मिल्क लिया है, खुद को हम हाई फ्लेम पर एक उबाला आने तक पकाएंगे, तर से पहले दूद में हम केसर डाल देंगे, जिससे केसर अपना फ्लेवर बहुत अच्छा छोड़ता है, जब दूद करता तो अपना फ्लेवर और कलर बहुत अच्छा छोड़ देता है, तो आपको किसी चीज में केसर यूज करना हो, तो आप स्टार्टिंग में ही एड़ कर दिया करें, जिससे वो अपना कलर और फ्लेवर बहुत अच्छे से छोड़ दे, मिल्क बदाम बनाने के लिए, यह मैंन पाथ沒有 ही पीसना है, एक बदाम बदामों को मैं सारे गल में डाल दूंगी कॉंटिती के अकोंडिंग मैं इसमें 1-10 ihm कॉप मिल्क एड़ कर रहे हैं, ज्सलिए हमें ज्यादा दूद में बदामों की कॉंटित के अकोरडिंग ही थोड़ा दूद दूद करना है, तो यह दे दूद की जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी डार्क हो जाए दूद को आप बीच बीच में इस्टर करते रहिए तो यह देखिए बदामों को जो हमने अच्छे से पीस लिया है बदाम को हमें थोड़ा दार दारी रगने एकदम स्मूध पेस्ट नहीं बनानी है जिससे मूह मे मिलक लिया अब इसमें वन टेबल इस्पून कस्टड पॉडर ढाल देंगे यह मैंने वन टेबल इस्पून कस्टर पॉडर लिया है और पॉडर को जो है मदूद में अच्छे से मिक्स कर ढालते है हमें कस्टड पॉडर और मिल्क को अच्छे से मिक्स करना है मिल्क को हमने लो फ्लेम पे रखा हुआ है और दूद देखिए हलके-लके करड़ा है दूद में अब हम टेस्ट के अनुसार शुगर आड़ कर देंगे या मैंने 2 टेबल स्पून शुगर लिए है मिल्क में जो हमने कस्टड पॉडर भोला था उसको अट कर देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्लेवर के लिए थोड़ा से लाइची पॉडर आड़ कर देंगे जो की बहुत अच्छा फ्लेवर देगी और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे यह जो बदाम पेस्टी इसको आट कर देंगे अब हम हलके हलके इस्टर कर देंगे तो यह देखे मिल्क में से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है एकदम आप चाहें तो इसमें एक चमच केवड़ा भी यूज़ कर सकते हैं जो की बहुत अच्छा फ्लेवर देगा इमको जो है हम मीडियम कर देंगे और मीडियम है करते रहेंगे बीच बीच में इस्टर करते रहेंगे यदि आपके घर इलाइची पॉड़र नहीं है तो आप इसमें साबुत इलाइची का भी यूज़ कर सकते हैं अब milk को हम medium flame पर करते रहने देंगे, तब तक milk हमारा dark नहीं हो जाता थोड़ा, तब तक milk को हम जो है gas पर करते रहने देंगे, और यह देखिए जो side पे मलाई जो लगी रह जाती है, उसको हम हलके हलके scratch करते रहेंगे, जो कि milk में बहुत अच्छा flavor देगी, और यह देखिए दूद की consistency देखिए dark हो रही है milk बदाम है तो इसमें थोड़े से बदाम भी add कर देते हैं थोड़े सा पिस्था भी add कर देते हैं जो कि बहुत अच्छा flavor देगा तो ये देखिए हमारा milk बदाम हो गया एकदम ready अब flame को करते हैं और milk को थंड़ा होने देते हैं जब milk room temperature पर थंड़ा हो जाएगा तो इसको हम 2 घंटे के लिए fridge में रख देंगे बदाम मिल्क थंड़ा हो जाने के बाद इसको करेंगे हम serve बदाम मिल्क को मैंने room temperature पर पहले थंड़ा किया उसके बाद मैंने दो घंटे के लिए बदाम मिल्क को फ्रिज में रख दिया और बदाम मिल्क हो गया एकदम चिल बदाम मिल्क को मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं यह आप चाहे तो कर लीजे नहीं तो ऐसे ही आप सर्फ कर सकते हैं तो यह देखिए बदाम मिल्क को अब मैं मिक्सी के जार मे डाल रही हूं जो हम mixie में बदाम बिल्क को ग्राइड करते हैं फुट का जो टेक्षर है वो एकदम स्मूथ हो जाता है और बहुती अच्छा टेक्षर देता और बहुती यमी बदाम मिल्क लगता है देखिए बदाइस मिल्क को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया है, अब बदाइस मिल्क को हम 25 स ह 20 सेकिड लिए ग्राइड कर लेते हैं तो ये देखिए हमारा बदां मिल्क होगे एकडाम से गांडीश के लिए बदाँ पिस्ता डाल देहां.. जो कि बहुत अच्छे लगेंगे यदि आपको ये मेरी रेस्पी पसंद आती है तो प्लीज लाइक वर सब्सक्राइब करिएगा थैंक्स वर वाचिंग